नमस्ते, आज हम लोग NCERT की क्लास सेवन्थ की इंग्लिश की supplementary book an alien hand के chapter nine a tiger in the house के question answers पढ़ने जा रहे हैं। ये question answers दो पार्ट्स में डिवाइडेड हैं। चैप्टर के बीच में कॉम्प्रिहेंशन चेक दिया हुआ है और इसी तरह चैप्टर के लास्ट में एक और कॉम्प्रिहेंशन चेक और एक्सरसाइज दी हुई है। सबसे पहले पढ़ते हैं कॉम्प्रिहेंशन चेक फर्स्ट। इसमें पहला सवाल है, he had the distinction of being the only member of the party to have bagged any game. उन्हें यानी दादाजी को दल का सिर्फ ऐसा सदस्य होने की विशिष्टता प्राप्त थी, यानी ऐसी उनकी खासियत थी, to have bagged any game. ये इटैलिक्स में दिया गया है, to have bagged any game. The phrase in italics means, जो इटैलिक्स में या इटैलिसाइज वर्ड्स में जो, अ, भाषा या वाक्य दिया गया है उसका मतलब है, option one, grandfather was the most distinguished member of the party, दादाजी पार्टी के सबसे सम्मानित सदस्य थे। Second, grandfather was the only sports person in the party, दादाजी पार्टी में एकमात्र स्पोर्ट्स पर्सन यानी शिकारी थे। तीसरा, grandfather was the only successful member of the hunting party, दादाजी हंटिंग पार्टी यानी शिकारी दल के सबसे सफल सदस्य थे। इसका उत्तर है तीन, grandfather was the only successful member of the hunting party. दूसरा सवाल, कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस। इसको मैंने सेंटेंस कंप्लीट करके ही साथ में लिखा हुआ है। जो जितना हिस्सा सेंटेंस का जितना भाग अंडरलाइन किया हुआ है वह फिल इन द ब्लैंक्स में भरा गया है। जैसे पहला, Toto climbed up the curtains when, इसके आगे ब्लैंक स्पेस था, हम लोगों को लिखना है Timothy lost his temper. Toto पर्दे के ऊपर चढ़ जाता था जब टिमोथी का गुस्सा आता था या उसका स्वभाव गर्म हो जाता था। ऑप्शन दो, क्वेश्चन दो, when I came to live with grandfather, ये फिल इन द ब्लैंक था, यहाँ पे हम लोगों ने भरा है became one of the tiger's favourites. जब मैं दादाजी से मिलने आया या दादाजी के घर रहने आया, मैं बाघ का पसंदीदा बन गया। Third, Timothy had clean habits and would scrub his face with his paws exactly like a cat. Book में सिर्फ इतना लिखा है, टिमोथी हैड क्लीन हैबिट्स। इसके बाद फिल इन द ब्लैंक हमने भरा, and would scrub his face with his paws exactly like a cat. Timothy को, अ, टिमोथी सफाई पसंद था जैसे एक बिल्ली अपने पंजों से चेहरे को साफ करती है, वह भी किया करता था। इसके बाद कॉम्प्रिहेंशन चेक टू, इसका पहला question, grandmother's prophecy was that the tiger, इसके ऑप्शंस हैं, first would prefer Mahmood's bed to sleep in, second and the cook would disappear together from the house, third would one day make a meal of Mahmood. Grandmother एक भविष्यवक्ता की तरह कहती थी कि एक दिन टाइगर, पहला विकल्प, महमूद के बिस्तर पर जाकर सो जाएगा, दूसरा कुक यानी बावर्ची जो है महमूद, वह घर से अदृश्य यानी गायब हो जाएगा, तीसरा विकल्प, एक दिन महमूद बाघ का खाना बन जाएगा। इसका सही जवाब है option third, would one day make a meal of Mahmood. एक दिन वो महमूद को अपना भोजन बना लेगा। दूसरा सवाल, when Timothy was about six months old a change came over him, the phrase in italics means that. जब टिमोथी लगभग छः महीने की उम्र का हुआ उसमें एक बदलाव आया। यहाँ पर a change came over him italicised किया हुआ है, इटैलिक्स में दिया गया है। इसके विकल्प हैं, one, Timothy had grown to his full size, Timothy अपने बड़े आकार का हो गया या अपनी पूरी आकार में आ गया। जैसे एक, अ, यंग या जवान बाघ एक पूरे आकार में आता है, वैसे टिमोथी अपने पूरे आकार में आ गया। दूसरा विकल्प है Timothy grew more friendly, Timothy पहले से ज़्यादा मित्रवत हो गया। तीसरा, Timothy grew less friendly, in fact more dangerous, Timothy मित्रवत कम हुआ बल्कि ज़्यादा खतरनाक हो गया। इसका उत्तर है option three, Timothy grew less friendly, in fact more dangerous. Question three, write true और false against each of the following statement. जो भी वाक्य दिए गए हैं, कथन दिए गए हैं, उनके आगे ट्रू यानी सत्य और फॉल्स यानी असत्य हम लोग कह सकते हैं। अ, माफ़ कीजिए, यहाँ पे फॉल्स की spelling F A double L S print हो गई है, जबकि ये सच में F A L S E false होता है। तो आप कृपया इसे, अ, सही कर सकते हैं। अ, इसका पहला क्वेश्चन है, Timothy and grandfather went to Lucknow in a special compartment. Timothy और दादाजी लखनऊ एक विशेष डिब्बे में गए। यह सही नहीं है क्योंकि वे प्रथम श्रेणी या फर्स्ट क्लास के डब्बे में गए थे, तो इसका जवाब है फॉल्स। दूसरा, the compartment in which grandfather and Timothy travelled had no other passengers.
डब्बा जिसमें दादाजी और टिमोथी गए थे, यात्रा कर रहे थे, उसमें कोई और यात्री नहीं था। यह बिल्कुल सत्य है। वो डब्बा सिर्फ दादाजी और टिमोथी के लिए आरक्षित या रिजर्व था। तीसरा, Timothy and grandfather travelled in a first class compartment. Timothy और दादाजी प्रथम श्रेणी के डब्बे में यात्रा कर रहे थे। ये भी बिल्कुल सही है। इसका जवाब है true. Fourth, all passengers in the compartment thought that Timothy was a well fed and civilised tiger. Compartment में जितने यात्री थे वो सब सोच रहे थे कि टिमोथी एक अच्छा पालन पोषण किया हुआ और सभ्य बाघ है। यह फॉल्स है क्योंकि उस कंपार्टमेंट में दादाजी और टिमोथी के अलावा और कोई यात्री मौजूद नहीं था, तो उनके सोचने का सवाल ही पैदा नहीं होता। Question four, grandfather suggested that Timothy should be put in another cage. The reason was that दादाजी ने सुझाव दिया कि टिमोथी को दूसरे पिंजरे में रखा जाना चाहिए। इसके पीछे क्या कारण था? Option one, the tiger had become very bad tempered. बाघ का गुस्सा बहुत खराब था, वह बहुत ही बैड टेम्पर्ड यानी उग्र स्वभाव का था, खराब स्वभाव का था। ऑप्शन दो, a leopard in the next cage would constantly rush at Timothy. दूसरे पिंजरे में जो एक तेंदुआ था वह लगातार टिमोथी की तरफ दौड़ रहा था या उसे डरा रहा था। Third, the cage was too small for a full grown tiger. वह पिंजरा जिसमें टिमोथी था एक पूरे आकार के बाघ के लिए बहुत छोटा था। इसका उत्तर है option two, a leopard in the next cage would constantly rush at Timothy. दूसरे पिंजरे में जो तेंदुआ था वह लगातार टिमोथी की तरफ दौड़ कर आ रहा था, जिससे उसे डर लग रहा था। Question five, the tiger was still licking his arm with increasing relish. Tiger अभी भी उनकी बाह को चाट रहा था और बढ़े हुए स्वाद के साथ। The phrase in italics suggest that Timothy, italics में जो फ्रेज या कथन दिया गया है उससे पता चलता है कि Timothy first was good natured, बहुत अच्छे स्वभाव का था। Second, recognised an old friend, वह अपने पुराने मित्र को पहचान गया था। तीसरा, स्मेल्ट फ्रेश फूड, अच्छे भोजन की खुशबू आ रही थी। इसका उत्तर है पाँच। इसका उत्तर है Option third, smell fresh food, यानी उसे अच्छे भोजन की खुशबू आ रही थी। एक्सरसाइज, अब a tiger in the cage के एक्सरसाइज वाला पार्ट देख लेते हैं। Answer the following question. Question 1, where was the tiger cub hiding when grandfather found him? जब दादाजी को बाघ का बच्चा मिला तो वह, जब दादाजी को बाघ का बच्चा मिला तो वह कहाँ छुपा हुआ था? इसका उत्तर है, when grandfather found the tiger cub he was hidden among the intricate roots of a banyan tree. जब दादाजी को बाघ का बच्चा मिला वह बरगद के पेड़ की इंट्रिकेट यानी कॉम्प्लेक्स उलझी हुई जड़ों के बीच में छुपा हुआ था। Question 2, what did Toto do to entertain Timothy? Toto Timothy का मनोरंजन करने के लिए क्या करता था? इसका उत्तर है, Toto would pulled the young tiger by the tail. Toto अक्सर बाघ की पूंछ को खींचा करता था। दूसरा, what did he do, what did he do when Timothy lost his temper? जब टिमोथी को गुस्सा आता तो वह क्या करता था? इसका उत्तर है, Toto usually climb up the curtains when Timothy lost his temper. Toto प्रायः पर्दे पर चढ़ जाया करता था जब टिमोथी को गुस्सा आता था। Question 3, I became one of the tiger's favourite. Who is I in the statement? Why did he think so? इस सवाल के जवाब हम दो तरह से दे सकते हैं। अगर हम चाहें तो फर्स्ट पैराग्राफ वाला पार्ट है उसे भी जवाब बना सकते हैं, और चाहें तो दोनों पार्ट्स को जोड़ के इसका जवाब दे सकते हैं। जैसा आपको उचित लगे, छोटे या बड़े आंसर के हिसाब से आप लोग चूज कर सकते हैं। चलिए फर्स्ट पैराग्राफ में क्या आंसर देने की कोशिश की है कि I stands for author himself. यहाँ पर मैं जो दिया गया है वह लेखक के खुद के लिए है। He thinks so because Timothy got mixed up with him very quickly and was very much pleased to play only with him except other family members. Timothy बहुत जल्दी उससे घुल मिल गया था और उसके साथ खेलकर बहुत खुश होता था, अलावा अन्य परिवार के सदस्यों के। और हम इस क्वेश्चन को बढ़ा भी सकते हैं, हिज, इस आंसर को बढ़ा सकते हैं, sorry. His playful activities with author are following. उसकी लेखक के साथ जो, अ, चंचल गतिविधियां थीं वो निम्न थीं। Timothy would creep closer to him and suddenly making a dash for his feet. Timothy रेंग कर धीरे धीरे उसके पास आता और अचानक से उसके पाँवों की तरफ कूदता या उनकी तरफ आने की कोशिश करता। Timothy rolling over him on his back, वह अपनी पीठ के बल घूम जाता और किकिंग विद डिलाइट, खुशी से हवा में किक मारता, लात मारता, and pretending to bite his ankles, और ऐसा दिखाने की कोशिश करता जैसे वह उसके टखने को काट रहा है। Question 4, where was Timothy most comfortable during the day, where was he during the night? Timothy सुबह, सॉरी, दिन के समय सबसे ज़्यादा आरामदायक कहाँ महसूस करता था और रात को कहाँ महसूस करता था? इसका उत्तर है Timothy was most comfortable on long sofa in drawing room during the day. Timothy सबसे ज़्यादा आरामदायक अपने को दिन में ड्राइंग रूम के लॉन्ग सोफा पे महसूस करता था। He slept in cook's quarter at night. रात को वह बावर्ची के क्वार्टर में सोता था। Question 5, what was grandmother's prophecy about the cook, did it come true? दादी माँ की कुक यानी बावर्ची के बारे में क्या भविष्यवाणी थी, वे उसके बारे में क्या कहते थे? Did it come true, क्या यह सच हुई? इसका उत्तर है grandmother's prophecy was that one day when we go to find Timothy, दादी माँ की भविष्यवाणी थी कि एक दिन जब हम टिमोथी को ढूंढने जाएंगे, we will find him sitting on Mahmood's bed, हम उसे महमूद के बिस्तर पर बैठा हुआ पाएंगे। And there would be no trace of the cook except his clothes and shoes, और वहाँ पर बावर्ची के कपड़ों और जूतों के अलावा कोई निशान नहीं होंगे। It means, it meant that one day Timothy would kill and eat him. इसका मतलब था कि एक दिन टिमोथी उसे मार कर खा जाएगा। No, it was not come true, नहीं, यह सच नहीं हुआ। क्वेश्चन 6, what made grandfather decide to transfer Timothy, Timothy to the zoo? ऐसा क्या हुआ कि दादाजी को टिमोथी को चिड़ियाघर के लिए स्थानांतरित यानी ट्रांसफर करना पड़ा? इसका उत्तर है when Timothy was 6 months old, जब टिमोथी 6 महीने का हुआ, he grew steadily less friendly but more dangerous. वह दोस्त की तरह कम और खतरनाक की तरह ज़्यादा व्यवहार करने लगा। He would try to steal away to stalk pet animals of other people. वह चोरी छिपे दूसरे के पालतू जानवरों का पीछा करने लगता। In night he would eat the hens in poultry farm. रात को वह पोल्ट्री फार्म की मुर्गियों को खा जाता।
At least when he began to stalk Mahmood with dangerous intention, और अंत में जब उसने महमूद का खतरनाक इरादे से पीछा करना शुरू किया, grandfather decided to transfer him to a zoo. दादाजी ने उसे चिड़ियाघर में स्थानांतरित करने का निश्चय किया। Question seven, why did grandfather want Timothy to be put in another enclosure? दादाजी क्यों चाहते थे कि टिमोथी को दूसरे पिंजरे में रखा जाए? इसका उत्तर है, grandfather wanted Timothy to be put in another cage. दादाजी टिमोथी को दूसरे पिंजरे में रखना चाहते थे because the leopard in next cage was continuously disturbing and frightening him. क्योंकि दूसरे पिंजरे में जो तेंदुआ था वह लगातार उसे परेशान कर रहा था, डरा रहा था। Question eight, what shocked grandfather in the end? दादाजी को अंत में किस चीज से सदमा लगा या आघात लगा? इसका उत्तर है, ग्रैंडफादर शॉक्ड टू नो, दादाजी को सदमा लगा यह जानकर that Timothy had died from pneumonia, pneumonia two months ago. यहाँ न्यूमोनिया में पी साइलेंट है तो इसे हम न्यूमोनिया प्रोनाउंस करेंगे। उन्हें यह सोच, यह जानकर धक्का लगा कि टिमोथी दो महीने पहले ही न्यूमोनिया से मर चुका है। And the tiger which he thought as Timothy was very dangerous. और बाघ जिसे वह टिमोथी समझ रहे थे वह बहुत खतरनाक है। Discuss the following topics in group. आगे कुछ इमेजिनरी question answers दिए गए हैं, हम उन्हें भी पढ़ के अपनी कल्पना से उनका उत्तर देने का प्रयास करेंगे। Discuss the following topics in group. इन विषयों को समूह में बैठकर उन पे चर्चा करें। पहला, shoot animals with a camera not with a gun. जानवरों को कैमरा से शूट करें, कैमरा से उनकी पिक्चर लें, उनकी फ़ोटो लें, एक गन से उन्हें शूट नहीं करें। इसका उत्तर देने का हमने प्रयास किया है। Our mother nature is so beautiful. हमारी जो प्रकृति है, प्रकृति माँ है, वह बहुत सुंदर है। It is very pleasant to capture और shoot the nature in a camera. यह बहुत अच्छा है, यह बहुत अच्छा लगेगा कि हम नेचर को, प्रकृति को कैमरा में शूट करें। Trees and animals are also part of nature. पेड़ और पशु जो हैं, पशु पक्षी जो हैं, वो भी इसी प्रकृति के अंग हैं। We should not harm them. हमें उन्हें हानि नहीं पहुंचानी है। Although we should enjoy its beauty, बल्कि हमें उसकी सुंदरता के आनंद लेने हैं। दूसरा, keeping pets help us become more loving and tolerant. पालतू जानवरों को रखना हमें ज़्यादा सहिष्णु यानी सहन करने वाला और प्यार करने वाला बनाता है। It also helps us respect life in any form. यह जीवन की किसी भी रूप में इज्जत करना हमें सिखाता है। Do you agree? क्या आप इससे सहमत हैं? इसका उत्तर है yes we agree with it. Sorry, yes we are agree with it. हाँ, हम इससे सहमत हैं। As we know that every living creature has its own soul and emotions. जैसा कि हम जानते हैं कि प्रत्येक जीवित प्राणी में एक आत्मा और भावना होती है। इमोशंस यानी भावनाएं। Pets shows unconditional love and undemanding companionship. जो पालतू जानवर होते हैं वे अनकंडीशनल यानी बिना किसी शर्त के प्यार करते हैं एंड अनडिमांडिंग कंपेनियनशिप यानी कुछ भी हमसे मांगते नहीं हैं और फिर भी हमारे कंपेनियनशिप यानी साथी होते हैं, हमारे साथ में रहते हैं। We have to give them extra care and affection like a human child. हमें उन्हें एक इंसान के बच्चे की तरह ज़्यादा देखभाल और ज़्यादा स्नेह देने की ज़रूरत पड़ती है। फ्रॉम हुम, जिससे we develop good human qualities like love, sympathy and tolerance, जिससे हम अपने आप में अच्छे मानवीय गुण जैसे प्यार, सहायता, सहिष्णुता, सहिष्णुता यानी सहन शक्ति अपने आप में विकसित कर पाते हैं। As well as we are very much close to pets, साथ ही हम लोग पालतू जानवरों के इतने क्लोज होते हैं, so we learn to respect life in every creature by keeping them. इससे हम, अ, किसी भी जीवित प्राणी के जीवन की इज्जत करना, आदर करना सीखते हैं, कीपिंग बाय कीपिंग देम, उनको रखने के बाद। सवाल तीसरा, have you heard of the society for prevention of cruelty to animals? क्या आपने एक ऐसी, अ, संस्था के बारे में सुना है जो पशुओं की निर्दयता, पशुओं पर निर्दयता को रोकने के लिए काम करती है? S P C A, S stands for society, P prevention, C stands for cruelty, A stands for animals. Society for prevention of cruelty to animals. What do they do? वे क्या करते हैं? इसका जवाब है yes we heard about the society. हाँ, हमने ऐसी संस्था के बारे में सुना है for prevention of cruelty to animals, जो जानवरों के प्रति निर्दयता को रोकने का काम करती है। It is a common name for non profit animal welfare organisation. यह एक, अ, पशुओं की कल्याण के लिए बनाई गई संस्था है जो नॉन प्रॉफिट यानी बिना किसी फ़ायदे के काम करती है। It is a common name. Common name से मतलब है यह अलग अलग देशों में कार्यरत है, लेकिन वहाँ पर इनका एक कॉमन नेम है एस पी सी ए। उनको और कोई नाम ना देके एस पी सी ए कहा जाता है। Around the world these organisations operates independently each other. पूरे विश्व में ये संस्थाएं अलग अलग एक दूसरे से अलग अलग रहकर अपना कार्य करती रहती हैं, यानी ये संस्थाएं आपस में जुड़ी हुई नहीं हैं। ऐसा नहीं कि कोई इनकी सिस्टर कंसर्न हो, कोई मदर कंसर्न हो, ये सब अलग अलग देशों में अलग अलग स्वतंत्र रूप से अपना कार्य करती रहती हैं। S P C A organisations campaign for animal welfare. S P C A जो संस्थाएं हैं वो जानवरों के कल्याण के लिए कैंपेन यानी प्रचार करती हैं। Assist in the prevention of cruelty to animal cases. जानवरों से संबंधित निर्दयता के जो मामले हैं उसकी रोकथाम में असिस्ट यानी मदद करती है। They provide rehabilitation and finding homes for maltreated and unwanted animals. ये जो आवारा पशु और माल ट्रीटेड यानी ऐसे जिनसे बुरा व्यवहार किया गया है, ऐसे मरीजों के लिए, मरीजों के लिए सॉरी, ऐसे जानवरों के लिए घर ढूंढती हैं और रिहेबिलिटेशन यानी उनकी पुनर्वास, उन्हें सही जगह पर पहुंचाना, उनकी देखभाल करना, इसके लिए प्रयास करती है। तो दोस्तों, इस तरह से आज हमने a tiger in the cage के question answers पढ़े और उन्हें उनका उत्तर देने का प्रयास किया। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और यदि इससे संबंधित कोई भी शिकायत है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करना, लिखना ना भूलें। धन्यवाद।